हेलो फ्रेंड्स, हमारे स्पेशल बैच ARJUN BATCH जो कि हमने स्पेशल बनाया है आगामी एग्जाम ग्राम सचिव पुलिस पटवारी HCS 2021। आज हम बात करेंगे उसमें HARYANA GK की, और HARYANA GK में आज हम बात करेंगे सिटी ऑफ रिलीजन यानी धर्म नगरी यानी कुरुक्षेत्र जिले की। हम आपको बता दें, इससे पहले हमने आपको बताया पेपर सिटी यानी यमुनानगर के बारे में, विज्ञान नगरी यानी अम्बाला जिले के बारे में, नैनो सिटी यानी पंचकुला जिले के बारे में, छोटी काशी जिसे हम कहते हैं, जिसे कहते हैं कैथल जिले को हमने आपको बताया विस्तार से, और हमने आपको समझाने की कोशिश की कैसे एग्जाम में इनसे क्वेश्चन आते हैं। उसी श्रृंखला में आज हम बात करेंगे कुरुक्षेत्र जिले की। हम आपको बता दें, हमने इससे पहले आपको बता चुके हैं पॉलिटी, हिस्ट्री, ज्योग्राफी, जो कि हमारे वीडियो लिस्ट में आप जाके देख सकते हो, और हमारे स्पेशल बैच ARJUN BATCH में आगे वो सब कराया जाएगा आपको। चलो स्टार्ट करते हैं आज का सेशन। हम आपको बताएंगे कुरुक्षेत्र जिले के विस्तार से, साथ ही बताएंगे किसे कहा जाता है हरियाणा का ताजमहल, बताएंगे ब्रह्म सरोवर, ज्योति सरोवर, भद्रकली मंदिर, बाणगंगा, बाबा कली मंदिर, श्री शनिधाम। हम आपको बताएंगे इन सब के बारे में विस्तार से और कुरुक्षेत्र जिले के बारे में। चलो स्टार्ट करते हैं आज का सेशन। हम आपको बता दें, कुरुक्षेत्र जिला जिसे सिटी ऑफ रिलीजन यानी धर्म नगरी कहा जाता है, इस जिले को भगवत गीता की जन्म स्थली माना जाता है और ये आर्य संस्कृति का सर्वाधिक प्रसिद्ध एवं प्राचीन केंद्र है। सन 1956 में यहाँ पर कुरुक्षेत्र विश्वविद्यालय की स्थापना हुई थी। एग्जामिनर एग्जाम में पूछ सकता है कि कुरुक्षेत्र विश्वविद्यालय की स्थापना कब हुई थी, आपका आंसर होगा 1956 में। और सन 1973 में कुरुक्षेत्र को स्वतंत्र जिला बनाया गया था। बौद्ध तथा जैन साहित्य में जिस थुरना गांव का उल्लेख मिलता है, वहीं आगे चलकर थानेश्वर अर्थात थानेसर बना। इस नगर की गणना यानी थानेश्वर की उन नगरों में की जाती है जिन्हें प्राचीन भारत में राजधानी होने का गौरव प्राप्त था। यह नगर श्रीकंठ जनपद की राजधानी हुआ करता था। शक्तिशाली वर्धन वंश का उदय भी यहीं हुआ, जिसमें राजा हर्षवर्धन भी वर्धन वंश के ही थे, जिनकी राजधानी भी थी थानेश्वर। इसके अलावा जिसमें दो प्रतापी शासक यानी वर्धन वंश में दो प्रतापी शासक हुए, प्रभाकर वर्धन और हर्षवर्धन। सन 606 से छह सौ सैंतालीस ईस्वी पूर्व के समय में ये नगर गौरव के उच्च शिखर को स्पर्श कर रहा था।
थानेसर नगर का गौरव पूर्ण इतिहास हर्ष चरित्र यात्री, चीनी यात्री हेनसांग के वितरण और मुस्लिम इतिहासकारों के विवरण के कुछ ग्रंथों से ज्ञात होता है। हेनसांग चीनी यात्री जो कि हर्षवर्धन के काल में आए थे, अक्सर एग्जाम में क्वेश्चन आता है, हेनसांग चीनी यात्री भारत किस राजा के समय आए थे? आपका आंसर होगा हर्षवर्धन। और हर्षवर्धन की राजनीति राजधानी थी थानेसर, इसलिए जब हेनसांग ने अपनी किताब में लिखा तो उन्होंने थानेसर के बारे में बताया और वहीं से हमें जानने को मिला। इसके अलावा कुछ मुस्लिम इतिहासकारों ने भी इसके बारे में बताया है। एक अगस्त 1968 को कुरुक्षेत्र की महान संस्कृति धरोहरों के प्रत्येक इन तीर्थ स्थलों की देखरेख के लिए कुरुक्षेत्र विकास बोर्ड की स्थापना की गई। एग्जाम में क्वेश्चन आ सकता है, कुरुक्षेत्र विकास बोर्ड की स्थापना कब की गई? आपका आंसर होगा एक अगस्त 1968 को। श्री कृष्ण संग्रहालय परिसर मेंशन 2001 में यहाँ पर पनोरमा एवं विज्ञान केंद्र की स्थापना भी की गई कुरुक्षेत्र जिले में। अब बात करते हैं कुरुक्षेत्र जिले का मुख्यालय की, तो कुरुक्षेत्र जिले का मुख्यालय कुरुक्षेत्र में ही है। हरियाणा एक का एक ऐसा जिला भी है जिसका मुख्यालय वहाँ ना हो के दूसरी जगह है, वो है हरियाणा का महेंद्रगढ़ जिला, जिसका जिला महेंद्रगढ़ में ना होके वहाँ के उसकी शहर नारनौल में स्थित है। बात करें कुरुक्षेत्र की तहसील की, तो कुरुक्षेत्र में जो तहसील है वह है थानेसर, पेहवा व शाहबाद। बात करें कुरुक्षेत्र में खंड की, तो कुरुक्षेत्र में खंड है लाडवा, पेहवा, शाहबाद, थानेसर, बबेन, पीपली और इस्माइलाबाद। बात करें पर्यटन स्थल की, तो 360 तीर्थ, ब्रह्म सरोवर, ऐसा सरोवर जो इतना बड़ा सरोवर जो पूरा ईंटों से पका, ईंटों से बनाया हुआ है। ज्योतिसर, जहां श्री कृष्ण ने अर्जुन को गीता का उपदेश दिया था। काली कमली वाले बाबा का डेरा, बिरला मंदिर जिसकी स्थापना उन्नीस सौ बावन में हुई थी, महादेव मंदिर, शेख चिल्ली का मकबरा जिसे हरियाणा का ताजमहल कहा जाता है, श्री कृष्ण संग्रहालय, पनोरमा और भद्राकली भद्रकाली शक्तिपीठ है हरियाणा के कुरुक्षेत्र जिले में। और प्रमुख नदी है यहाँ सरस्वती और प्रमुख रेलवे स्टेशन है कुरुक्षेत्र। बात करें प्रमुख फसलों की, तो प्रमुख फसलें हैं यहाँ चावल, गेहूं, गन्ना, तिलहन, आलू। बात करें महत्वपूर्ण संस्थानों की, तो यह संस्थान है कुरुक्षेत्र विश्वविद्यालय जिसकी स्थापना 1956 में हुई थी। हरियाणा में एक और विश्वविद्यालय है रोहतक विश्वविद्यालय जिसकी स्थापना 1976 में हुई थी। श्री कृष्ण संग्रहालय जिसकी स्थापना 1987 में हुई थी। राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी संस्थान यानी एनआईटी, हरियाणा के एकमात्र एनआईटी जो कि कुरुक्षेत्र जिले में है। गुलजारी लाल नंदा संग्रहालय जो कि कुरुक्षेत्र जिले में है। गुलजारी लाल नंदा दो दो बार भारत के प्रधानमंत्री रहे बहुत कम समय के लिए। एक बार जब भारत के पहले प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल पंडित जवाहरलाल की मृत्यु हो गई और जब तक लाल बहादुर शास्त्री जी नहीं बने थे, तब तक गुलजारी लाल नंदा प्रधानमंत्री थे। दूसरी बार गुलजारी लाल नंदा तब प्रधानमंत्री बने जब हमारे प्रधानमंत्री लाल बहादुर शास्त्री की मृत्यु हो गई और तब तक इंदिरा गांधी जी प्रधानमंत्री नहीं बनी थी, तब तक गुलजारी लाल नंदा प्रधानमंत्री बने। और गुलजारी लाल नंदा का संबंध हरियाणा से था और गुलजारी लाल नंदा हरियाणा के पंजाब सूबे से अलग स्थापना करने में इनका बड़ा योगदान था। उस वक्त ये गृह मंत्री थे जब हरियाणा की स्थापना हुई एक नवंबर उन्नीस सौ छियासठ को। इसके अलावा कुरुक्षेत्र में मगरमच्छ प्रजनन केंद्र है, भोर सौदान में सिलसिला वन्यजीव अभ्यारण्य है, हरियाणा का सबसे छोटा वन्यजीव अभ्यारण्य है, हरियाणा में आठ वन्यजीव अभ्यारण्य है, सबसे बड़ा वन्यजीव अभ्यारण्य है अबोहर वन्यजीव अभ्यारण्य जो कि सिरसा में है। इसके अलावा शाहबाद चीनी मिल है जिसकी स्थापना उन्नीस सौ चौरासी पिचासी में हुई थी। काला हिरन प्रजनन केंद्र है और इसका नाम कुरु, राजा कुरु के नाम पर पड़ा कुरुक्षेत्र। अब बात करते हैं महत्वपूर्ण स्थलों के बारे में विस्तार से। सबसे पहले बात करेंगे गीता भवन की। यह स्थान ब्रह्म सरोवर के उत्तरी तट से कुछ ही दूरी पर स्थित है। हम आपको बता दें, गीता भवन हरियाणा के कुरुक्षेत्र जिला में है, वहीं गीता मंदिर है हरियाणा के हरियाणा के कैथल जिले में। हमने इससे पहले आपको बताया। अगले नेक्स्ट, कालेश्वर तीर्थ। जनश्रुति के अनुसार रामायण काल में यहाँ रुद्र की प्रतिष्ठा की गई थी। पौराणिक कथाओं के अनुसार यह ग्यारह रुद्रों में से एक रुद्र है। यहाँ भगवान शिव का मंदिर है, जिसमें लंका नरेश रावण के द्वारा भगवान रुद्र की स्थापना की गई थी और उसे कहते हैं कालेश्वर तीर्थ, जो कि हरियाणा के कुरुक्षेत्र जिले में है। एग्जामिनर आपसे पूछ सकता है, कालेश्वर तीर्थ निम्नलिखित में से हरियाणा के किस जिले में है? आपका आंसर होगा कुरुक्षेत्र जिले में, जिसे कहते हैं सिटी ऑफ रिलीजन यानी धर्म नगरी। बात करते हैं ब्रह्म सरोवर की। यह स्थान थानेसर रेलवे स्टेशन से थोड़ी दूरी पर स्थित है। वामन पुराण में कहा गया है कि राजा कुरु ने इस सरोवर का निर्माण करवाया था। हरियाणा में ये एकमात्र ऐसा तालाब है जिसके चारों ओर पक्की ईंटें लगाई गई हैं। मत्स्य पुराण के अनुसार थानेसर का ब्रह्म सरोवर तीन लोगों में पुण्यदायक तीर्थ स्थल है। यहाँ सूर्य ग्रहण का बहुत बड़ा मेला लगता है। यहाँ मानसरोवर झील का पानी आता है और मानसरोवर झील को शिव के निवास स्थान कहा, शिव के निवास स्थान माना जाता है। एग्जामिनर आपसे एग्जाम में पूछेगा, ब्रह्म सरोवर हरियाणा के किस जिले में है? आपका आंसर होगा कैथल जिले में। एग्जामिनर एग्जाम में पूछेगा, हरियाणा का एक मात्र ऐसा तालाब जिसके चारों ओर पक्की ईंटें लगाई गई हैं, वो कहाँ है? कुरुक्षेत्र जिले में। क्या नाम है उसका? ब्रह्म सरोवर जिला है, ब्रह्म सरोवर है। इसलिए इसके अलावा एग्जामिनर आपसे पूछेगा, हरियाणा का वो सरोवर जहाँ सूर्य ग्रहण का बहुत बड़ा मेला लगता है, वो कहाँ स्थित है? आपका आंसर होगा कुरुक्षेत्र जिले में ब्रह्म सरोवर में। एग्जामिनर आपसे पूछेगा, वो सरोवर जिसमें मानसरोवर झील का पानी आता है, वो हरियाणा में कहाँ स्थित है? आपका आंसर होगा कुरुक्षेत्र जिले में, और वो है ब्रह्म सरोवर। बात करते हैं ज्योतिसर की। ज्योतिसर सरोवर रेलवे स्टेशन से 8 किलोमीटर दूरी पर पेहुआ मार्ग पर सरस्वती नदी के लुप्त प्राय प्रभा पथ के किनारे पर स्थित है। एग्जामिनर आपसे पूछ सकता है, सरस्वती नदी के किनारे कौन सा कौन सा निम्नलिखित में से कौन सा तीर्थ है? आपका आंसर होगा ज्योतिसर तीर्थ। लेकिन अभी यहाँ सरस्वती नदी लुप्त प्राय हो चुकी है। महाभारत युद्ध के समय भगवान श्री कृष्ण के द्वारा इस स्थान पर अर्जुन को गीता का उपदेश बरगद के वृक्ष के नीचे दिया गया था। एग्जाम में अक्सर क्वेश्चन आता है कि श्री कृष्ण द्वारा अर्जुन को गीता का उपदेश किस वृक्ष के नीचे दिया गया था? तो आपका आंसर होगा बरगद के वृक्ष के नीचे दिया गया था। इसके अलावा जिस वृक्ष के नीचे श्री कृष्ण ने अर्जुन को गीता का उपदेश दिया था, उसे 1925 में चारों ओर से पक्के चबूतरे का निर्माण करवाया गया। यह केवल चबूतरा पक्का है, परंतु ब्रह्म सरोवर तो पूरा पक्का है। सन उन्नीस सौ सड़सठ में कांची कामकोटि पीठ परंपरा के शंकराचार्य ने यहाँ श्री कृष्ण अर्जुन रथ तथा शंकराचार्य के मंदिर का निर्माण करवाया। ज्योतिसर सरोवर की लंबाई 1000 फुट 1000 फीट तथा चौड़ाई 500 फीट है। हम आपको बता दें, बात करें एग्जामिनर की, एग्जामिनर पूछेगा हरियाणा के किस स्थान पर श्री कृष्ण ने अर्जुन को गीता का उपदेश दिया था? आपका आंसर होगा ज्योतिसर कुरुक्षेत्र जिले में। दूसरा, किस वृक्ष के नीचे दिया था? आपका आंसर होगा बरगद वृक्ष के नीचे। उसको पक्का कब करवाया गया? आपका आंसर होगा 1924 में। वहां लगे अर्जुन रथ, श्री कृष्ण अर्जुन रथ का निर्माण किसने करवाया और कब करवाया? वो करवाया कांची कामकोटि पीठ परंपरा के शंकराचार्य ने और करवाया उन्नीस सौ सड़सठ में। अब बात करते हैं भोर सौदान की। लगभग 8 एकड़ क्षेत्र में बनी मगरमच्छ की वाइल्ड लाइफ सेंचुरी यहाँ से 13 किलोमीटर दूर स्थित है, जो कि कुरुक्षेत्र पेहोवा मार्ग पर ब्रह्म सरोवर के निकट स्थित है और भोर सौदान में है हरियाणा का एकमात्र प्रजनन केंद्र, मगरमच्छ प्रजनन केंद्र।
बात करें शेख चिल्ली का मकबरा, यानी हरियाणा का ताजमहल। न जाने पता नहीं कितनी बार एग्जाम में आ चुका है कि हरियाणा का ताजमहल किसे कहा जाता है। आपका आंसर होगा शेख चिल्ली का मकबरा, जो कि थानेसर में है और थानेसर कुरुक्षेत्र जिले में है। थानेसर नगर के उत्तर पश्चिमी कोण पर संगमरमर से बना शेख चिल्ली का मकबरा स्थित है, जो मुगल सम्राट शाहजहां के शासनकाल में ईरान से चलकर भारत में हजरत कुतुब जलालुद्दीन से मिलने थानेसर आए थे। उन्होंने यहाँ जलालुद्दीन से भेंट की और दुर्भाग्यवश दुर्भाग्यवश शेख चिल्ली की मृत्यु थानेसर में हो गई और उन्हें यहीं पर दफना दिया गया। इस कारण शेख चिल्ली के मकबरे को कहा जाता है हरियाणा का ताजमहल। और ये किस मुगल शासक के शासनकाल में बना? शाहजहां के शासनकाल में बना। बात करें मुगल शासनकाल की, तो मुगल शासनकाल की स्थापना होती है पानीपत के प्रथम युद्ध से। पानीपत का प्रथम युद्ध जो कि दिल्ली सुल्तान इब्राहिम लोदी और बाबर के मध्य लड़ा गया था। उसके बाद उस युद्ध में बाबर की विजय हुई और लंबे चल, चले आ रहे सल्तनत काल का अंत हुआ और भारत पर एक नए साम्राज्य की स्थापना हुई जिसका नाम था मुगल साम्राज्य, जिसके संस्थापक थे बाबर। बाबर के बाद उनके पुत्र हुमायूं, और बीच में हुमायूं किसी हुमायूं को युद्ध में हराकर हुमायूं बाहर भगा दिए गए थे और उस वक्त हुई सूरवंश की स्थापना, जिसे शेरशाह सूरी की स्थापना हुई, जिन्होंने जीटी रोड बनाया। लेकिन उन्नीस लेकिन पंद्रह सौ पच, लेकिन पंद्रह सौ पचपन में हुमायूं फिर आया और फिर मुगल वंश की स्थापना हुई और हुमायूं की कुछ दिन बाद मृत्यु हो गई और उनकी मृत्यु के बाद उनके पुत्र अकबर अगले शासक मुगल शासक बने। अकबर के बाद उनके पुत्र जहांगीर और जहांगीर के पुत्र शाहजहां और शाहजहां के समय ही बना था शेख चिल्ली का मकबरा, बाद में बने औरंगजेब आदि। हम आपको बता दें भद्रकाली, आगे बताते हैं हम आपको भद्रकाली मंदिर के बारे में। भद्रकाली मंदिर हरियाणा के कुरुक्षेत्र जिले में है। भद्रकाली मंदिर उन चौवन शक्ति पीठों में से एक है। ये हरियाणा का एकमात्र शक्तिपीठ है जहां माता के बावन खंडों में से एक खंड यहाँ भी गिरा था, जो वर्तमान में स्थानेश्वर मंदिर के पास स्थित है। एग्जामिनर आपसे पूछेगा भद्रकाली मंदिर हरियाणा में कहाँ स्थित है? आपका आंसर होगा कुरुक्षेत्र जिले में। एग्जामिनर आपसे ये भी पूछ सकता है चौवन शक्तिपीठों में से एक पीठ हरियाणा के किस जिले में स्थित है? आपका आंसर होगा कुरुक्षेत्र जिले में। बात करें बाणगंगा की, ये थानेसर ज्योतिसर मार्ग पर नरकासरी नामक गांव के निकट से निकलती है। महाभारत में अर्जुन ने यहाँ पर बाण मानकर बाण मारकर गंगा निकाली थी और ये जलाशय सराय पर लेटे हुए भीष्म पितामह के मुंह में पूछ गई थी, इसलिए बाण गंगा के नाम से भी इसे जाना जाता है। एग्जाम में यह भी पूछा जाता है कि भीष्म पितामह का नाम क्या था? आपका आंसर होगा देवव्रत। यह एग्जाम में जैसे पूछ चुकी है कि भीष्म पिता का नाम क्या था, आपका आंसर होगा देवव्रत। एग्जाम में ऐसे से ये भी पूछ चुकी है कि लक्ष्मण की पत्नी का क्या नाम था, आपका आंसर होगा उर्मिला। ये रामायण का है, हम बताएंगे आपको बाद में विस्तार से।
बात करते हैं बाणगंगा की, जिसके बारे में हम आपको बता चुके हैं। अब बात करते हैं बाबा काली कमली वाले का डेरा की। ये डेरा स्वामी विशुद्धनाथ जी महाराज द्वारा स्थापित किया गया था। यहाँ पर भगवान शंकर, भगवान श्री कृष्ण और अर्जुन की प्रतिमाएं विराजमान है। एग्जाम में ये तो क्वेश्चन आता ही है कि बाबा काली कमली वाला डेरा कहाँ स्थित है। एग्जाम में ये भी क्वेश्चन आता है कि इसकी स्थापना किसने की, इसलिए आपको पता होना चाहिए स्वामी विशुद्धानंद जी महाराज ने इसकी स्थापना की थी। बात करें श्री शनि धाम की, ये धाम कुरुक्षेत्र दिल्ली मार्ग पर कुरुक्षेत्र में के उमरी चौक पर बना हुआ है। इस धाम में शनिदेव की प्रतिमा प्रथम तल पर स्थापित की गई है और इसके साथ नौ घरों की प्रतिमाएं भी शामिल की गई हैं। शनि धाम हरियाणा के कुरुक्षेत्र जिले में। बात करें सर्वेश्वर महादेव मंदिर की, सर्वेश्वर महादेव मंदिर यहाँ के प्रमुख प्रमुख मंदिरों में से एक है और यह मंदिर ब्रह्म सरोवर से उत्तर की ओर एक टापू पर स्थित है। इस मंदिर के चारों ओर चारों ओर जल भरा होता है। यहाँ पूछने का एक साधन है छोटा सा पुल। इस निर्माण इसका निर्माण बाबा सर्वनाथ ने करवाया था। एग्जाम में ये क्वेश्चन आ चुका है कि सर्वेश्वर महादेव का निर्माण किसने करवाया था। आपका आंसर होगा बाबा सर्वनाथ ने। और सर्वेश्वर सर्वेश्वर महादेव मंदिर स्थित है हरियाणा के कुरुक्षेत्र जिले में। बात करें श्री कृष्ण संग्रहालय की, श्री कृष्ण संग्रहालय की स्थापना वर्ष उन्नीस सौ सतासी में की गई थी। एग्जाम पॉइंट इस इंपॉर्टेंट है। कृष्ण संग्रहालय की स्थापना कब की गई थी? इसे बाद में मौजूदा इमारत में स्थानांतरित कर दिया गया था। भगवान श्री कृष्ण को एक सच्चे नेता और एक प्रेमी के रूप में कलाकृतियों और मूर्तियों और अभिलेखों आदि के द्वारा दर्शाया गया है श्री कृष्ण संग्रहालय में, जिसकी स्थापना कुरुक्षेत्र में की गई थी और उन्नीस सौ सतासी में की गई थी। बात करें देवी कूप मंदिर की, यह मंदिर भद्रकाली या शक्ति भद्रकाली या सती को समर्पित है। भारत के इक्यावन शक्तिपीठों में से एक है। भगवान श्री कृष्ण ने यहाँ पर बैठकर गीता पढ़ी थी। वर्तमान में स्थान थानेसर में स्थित है। अब बात करें मार्कंडेश्वर देवी मंदिर की, सत्ताईस मार्च उन्नीस सौ सैंतीस को पाकिस्तान के जिला शेखपुरा के गांव भिखी में करमचंद या वह सुहागवती के घर बाजिका का प्रकाशवती का जन्म हुआ। उनका मन बचपन से ही भगवान शक्ति में रम गया। विभाजन के समय वह पाकिस्तान से आकर हरियाणा राज्य के कुरुक्षेत्र जिले गुमटी में रहते हुए उन्नीस सौ तिरपन में प्रकाशपति ने मार्कंडेश्वर मार्कंडेश्वर देवी मंदिर की स्थापना की। बात करें सन्निहित तीर्थ की, ये तीर्थ कृष्ण संग्रहालय के पास स्थित है। ये सरोवर के पास ये मान्यता है कि ये सात नदियां मिलती हैं। सन, सन्निहित सरोवर को भगवान विष्णु का स्थायी निवास माना जाता है। एग्जाम में अक्सर क्वेश्चन आता है कि भगवान विष्णु का स्थायी निवास किसे माना जाता है। आपका आंसर होगा सन्निहित तीर्थ। इसकी लंबाई 1500 फुट है, इसकी चौड़ाई 550 फुट है, इस सरोवर में अमावस्या के रात में स्नान करने के लिए बहुत पवित्र माना जाता है। रावण ने भगवान शंकर की पूजा यहीं पर की थी। एग्जाम में अक्सर क्वेश्चन आता है कि अमावस्या के रात में स्नान करने के लिए बहुत पवित्र निम्नलिखित में कौन सा तीर्थ माना जाता है? आपका आंसर होगा सन्निहित तीर्थ। और ये भी क्वेश्चन आ चुका है कि भगवान विष्णु का स्थायी निवास किसे माना जाता है? आपका आंसर होगा सन्निहित तीर्थ। बात करें मार्कंडा तीर्थ की, ऋषि मार्कंडे का आश्रम यहीं पर था। यह तीर्थ शाहबाद कुरुक्षेत्र में स्थित है। इस तीर्थ का संबंध भगवान शिव से है। मार्कंडे भगवान शिव जी के बहुत बड़े भगत थे, जिनका 16 वर्ष की उम्र में निधन हो गया था। तो शिव जी अपने भगत की जान बचाने के लिए यमराज से भी भिड़ गए थे, जो कि वर्तमान में कुरुक्षेत्र से पीपड़ी जाने वाले मार्ग पर मार्कंडा नदी के तीर्थ तट पर स्थित है। एग्जाम में क्वेश्चन आ सकता है, मार्कंडा ऋषि का संबंध हरियाणा के किस जिले से था? आपका आंसर होगा कुरुक्षेत्र। मार्कंडा तीर्थ कहाँ है? आपका आंसर होगा कुरुक्षेत्र जिले में। बात करें अब थानेसर की, सातवीं शताब्दी में हर्षवर्धन ने थानेसर को अपनी राजधानी बनाया। बाद में हर्षवर्धन ने अपनी राजधानी कन्नौज बनाया। पहले हर्षवर्धन की राजधानी थानेसर थी। हेनसांग चीनी यात्री हर्षवर्धन के शासनकाल में भारत आया था तथा अपनी पुस्तक सी यू सी में थानेसर का वर्णन किया है। हेनसांग 635 से 644 ईस्वी तक थानेसर में रहा था। एग्जामिनर एग्जाम में पूछ सकता है, पूछता है कि हेनसांग चीनी यात्री किस राजा के शासनकाल में भारत आया था? आपका आंसर होगा हर्षवर्धन। हम आपको बता दें, कुरुक्षेत्र का नाम राजा कुरु के नाम पर पड़ा है। शाहबाद चीनी मिल की स्थापना उन्नीस सौ चौरासी पिचासी में हुई थी। शाहबाद को हॉकी का गढ़ भी माना जाता है। हम आपको यही बता दें कि एग्जाम में क्वेश्चन आ चुका है कि शाहबाद चीनी मिल की स्थापना कब हुई थी। हम आपको बता दें, सरस्वती को ब्रह्मा की पुत्री माना जाता है। इसके अलावा नील क्रांति कृष्णा डैम बिरला मंदिर के निकट स्थित है और बिरला मंदिर भी कुरुक्षेत्र जिले में है। एग्जाम में क्वेश्चन आता है, नील नील क्रांति कृष्णा डैम कहाँ स्थित है? आपका आंसर होगा कुरुक्षेत्र में। राजघाट गुरुद्वारा भी यहीं स्थित है। इसको सिटी ऑफ पॉक्स भी कहा जाता है। इसे तीर्थराज के नाम से भी जाना जाता है। हमने आपको बताया विस्तार से आज कुरुक्षेत्र जिले के बारे में। इसके अलावा भी कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट अगर कुरुक्षेत्र के रह जाते हैं तो हम उनको कवर करेंगे हमारे special session to the point या स्पेशल सेशन जो HARYANA GK के, जो कि एक से दो मिनट के होते हैं। हमने आपको बताया आज कुरुक्षेत्र, कुरुक्षेत्र जिले के बारे में विस्तार से, धर्म नगरी के बारे में यानी सिटी ऑफ रिलीजन के बारे में हमने बताया कि किसे कहा जाता है विष्णु का स्थायी निवास। आपका आंसर होगा सर सन्निहित तीर्थ। हमने बताया कहाँ स्थित है थानेसर, कहाँ संबंध है मार्कंडेय ऋषि का, देवीकूप मंदिर का। हमने बताया कृष्ण संग्रहालय की स्थापना कब हुई उन्नीस सौ सतासी में। हमने आपको बताया कि शनिधाम कहाँ है, बाबा काली कमलीवाड़ा का डेरा कहाँ है, बाण गंगा कहाँ स्थित है, और बताया हमने भीष्म पिता का नाम देवव्रत था। एग्जाम में क्वेश्चन आ चुका है। हमने बताया हरियाणा के ताजमहल के बारे में। हमने बताया हरियाणा के एक मात्र मगरमच्छ प्रजनन के केंद्र, प्रजनन केंद्र के बारे में। हमने आपको यही बताया ब्रह्म सरोवर जो है स्थित है।
वो एकमात्र ऐसा सरोवर है जो पूरी तरह पक्की ईंटों से बना है। हमने आपको बताया ज्योतिसर के बारे में, जहां अर्जुन ने गीता को उपदेश दिया था, और हमने ये भी बताया कि उसने किस वृक्ष के नीचे उपदेश दिया था। उन्होंने दिया था बरगद वृक्ष के नीचे। हमने बताया कब उसे पक्का कराया गया उस वृक्ष के नीचे जो चबूतरा था 1924 में। हमने आपको बताया सिलसिला वन्य जीव अभ्यारण्य के बारे में, जो कि हरियाणा का सबसे छोटा वन्य जीव अभ्यारण्य है। हमारे आज के सेशन में इतना ही। कैसा लगा हमारा सेशन लिखिए कमेंट बॉक्स में। हमारा कमेंट बॉक्स आपके लिए ओपन है। Thank you.